नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं श्रवण सैनी, सहायक आचार्य EAFM, राजकीय महाविद्यालय बहरोड। आज का ये वीडियो B.Com पार्ट सेकंड के लिए है। आज हम EAFM के सेकंड प्रश्न पत्र फाइनेंशियल मैनेजमेंट में वित्तीय विवरणों का निर्वचन का अध्ययन करेंगे। वित्तीय विवरणों का निर्वचन क्या है, इंटरप्रिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या है। जैसा कि हमने पिछले वीडियो में वित्तीय विवरणों के विश्लेषण के बारे में बात की थी, वित्तीय विवरण का विश्लेषण करने के पश्चात उनका निर्वचन करना होता है, उनका इंटरप्रिटेशन करना होता है। इंटरप्रिटेशन में वित्तीय विवरणों के विश्लेषण से जो सूचनाएँ या जो जानकारी निकलकर सामने आती है, उस जानकारी के ऊपर राय प्रकट करना होता है। उसके बारे में ये बताना होता है कि जो वित्तीय स्थिति है कंपनी की या संस्था की, वो कितनी अच्छी है या कितनी ख़राब है। तो इसके बारे में राय प्रकट करना ही वित्तीय विवरणों का निर्वचन कहलाता है। और ऐसी राय विषय का विशेषज्ञ ही कर सकता है, यानी ऐसा व्यक्ति कर सकता है जिसको कि वित्तीय प्रबंध विषय का संपूर्ण ज्ञान हो, उसको नॉलेज हो, और जिसने वित्तीय विवरण विषय पढ़ा है वही इसके बारे में टिप्पणी कर सकता है जिसने इसका नॉलेज लिया है। अब हम देखेंगे कि वित्तीय विवरण का निर्वचन होता है वो कितने प्रकार का होता है। ये निर्वचन दो प्रकार का होता है, एक होता है पक्षपातपूर्ण या व्यक्तिपरक, दूसरा होता है निष्पक्ष या विषयपरक ऑब्जेक्टिव। पक्षपातपूर्ण या व्यक्तिपरक विश्लेषण, सब्जेक्टिव एनालिसिस इसको कहते हैं। इसके में क्या होता है कि जो वित्तीय विश्लेषण से जो सूचना निकल के सामने आते हैं उनका निर्वचन करते समय निर्वचन करने वाला व्यक्ति अपने लाभ की चीज़ें का इंटरप्रिटेशन कर लेता है और बाकी महत्वपूर्ण कई जानकारियाँ वह छोड़ देता है और व्यवसाय के सामने उनको प्रकट नहीं करता है। उसमें उस व्यक्ति का ही हित का हित होता है, इसलिए वह व्यवसाय की महत्वपूर्ण जानकारियों को छुपा जाता है। और यहाँ विश्लेषण का जो उद्देश्य होता है, निर्वचन का जो उद्देश्य होता है, वह किसी व्यक्ति की हित को प्राप्त करना होता है। और ऐसा निर्वचन व्यवसाय के लिए अच्छा नहीं रहता। अब है सेकंड निष्पक्ष या विषय पक्ष विश्लेषण। निष्पक्ष विश्लेषण में विश्लेषक की कोई पूर्व मान्यता या अवधारणा नहीं होती है और जो भी वह निर्वचन करता है वह एकदम निष्पक्ष होता है, यानी उचित और सही स्थिति ही उसमें व्यवसाय की प्रकट की जाती है। यानी जो वित्तीय विवरण जो निकाल, जो तथ्य निकाल के सामने आते हैं विश्लेषण से वित्तीय विवरणों के, उनकी सही सही स्थिति की व्याख्या करता है। निर्वचन में वित्तीय विवरणों के ऊपर जो टिप्पणी दी जाती है वह एक तरीके से व्याख्या होती है उसके ऊपर। तो उसमें कोई व्यक्तिगत पक्षपात की संभावना नहीं रहती है और इसमें एग्जिट व्यवसाय की स्थिति के को प्रकट किया जाता है। अब हम इस एक उदाहरण के द्वारा व्यवसाय का जो वित्तीय विवरण है उनका निर्वचन के बारे में जानेंगे, निर्वचन के बारे में बताएँगे। हमारे पास ये बैलेंस शीट है अनु लिमिटेड और मनु लिमिटेड की। इसमें मनु लिमिटेड जो अनु लिमिटेड है उसकी एक जो लाइबिलिटी साइड का टोटल नौ लाख है और मनु लिमिटेड का पंद्रह लाख है और सेम इसी प्रकार शेयर्स भी नौ लाख और पंद्रह लाख है। अब हम इनका जो वित्तीय विश्लेषण का एक जो तरीका है वह है समानाकार वित्तीय विवरण। तो कॉमन साइज जो स्टेटमेंट है वो उसका तैयार करेंगे हम और फिर इसकी व्याख्या करेंगे, इसकी इंटरप्रिटेशन करेंगे। तो जैसा हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, हमने समझा था कि समानाकार वित्तीय विवरण क्या होते हैं। समानाकार वित्तीय विवरण में जो वित्तीय विवरण हमें दिया होता है, चाहे बैलेंस शीट हो चाहे चिट्ठा हो, उसका जो टोटल होता है उसको टोटल को सौ मान के हम बाकी जो मद होते हैं उनका प्रतिशत ज्ञात करते हैं। तो ये हमने इसमें कॉमन साइज जो बैलेंस शीट तैयार की है अनु लिमिटेड मनु लिमिटेड की, उसका लाइबिलिटी साइड का टोटल नौ लाख है, अनु लिमिटेड का टोटल को हमने सौ मान लिया है। तो उसमें देखें तो इक्विटी शेयर तैंतीस पॉइंट तैंतीस प्रतिशत है, प्रीफरेंस शेयर हैं बाईस पॉइंट बाईस प्रतिशत है, रिजर्व सरप्लस ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट है और डिबेंचर्स हैं ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट और इसकी करंट जो लाइबिलिटीज है उसमें इसके पेबल्स हैं सोलह पॉइंट अड़सठ परसेंट और इसके शॉर्ट टर्म प्रोविजन्स हैं पाँच पॉइंट पाँच परसेंट। इस प्रकार टोटल सौ हो गया। मनु लिमिटेड का इक्विटी शेयर कैपिटल छब्बीस पॉइंट सड़सठ परसेंट है और इसका प्रीफरेंस शेयर का हिस्सा सोलह पॉइंट अस्सी परसेंट है, सोलह पॉइंट सड़सठ परसेंट सॉरी, और इसका रिजर्व प्लस आठ पॉइंट ग्यारह परसेंट है। और इसका टोटल सौ हो गया है और इसके शॉर्ट टर्म बोरोविंग है तीन पॉइंट तैंतीस परसेंट और इसके जो पेबल्स हैं वह सत्ताईस पॉइंट तैंतीस परसेंट है। और अब हम आगे चलेंगे। इसके असेट साइड असेट साइड का टोटल नौ लाख है अनु लिमिटेड का। इसमें नौ लाख में से चार लाख अस्सी हज़ार रुपये फिक्स असेट्स है, यानी तिरपन पॉइंट तैंतीस प्रतिशत जो संपत्ति है वह स्थायी संपत्ति है अनु लिमिटेड के पास, और बाकी जो है वो करंट असेट्स है, यानी तो जो असेट्स को दो भागों में बांटा गया है, नॉन करंट असेट्स और करंट असेट्स में। तो जो नॉन करंट असेट्स हैं वो फिक्स असेट्स होती हैं और उसके अलावा जो बाकी बच गया वो करंट असेट्स होता है। तो दोनों का टोटल सौ परसेंट है। और इसी प्रकार मनु लिमिटेड के लिए पंद्रह लाख है इसके असेट्स, उसमें से आठ पॉइंट पैंतालीस लाख फिक्स असेट्स हैं, यानी चौवन पॉइंट छप्पन पॉइंट चौंतीस परसेंट, और जो बाकी नीचे बच गया वह है इसका करंट असेट्स है, जो लगभग सौ में से छप्पन पॉइंट चौंतीस को बाकी निकालने पे जो बचता है। अब हम इसकी व्याख्या करेंगे, तुलनात्मक जो समानाकार वित्तीय विवरण है उसकी व्याख्या करेंगे। अल्पकालीन शोधन क्षमता के बारे में बात करेंगे यहाँ पे। अल्पकालीन शोधन क्षमता चिट्ठे के द्वारा ज्ञात होती है। अल्पकालीन शोधन क्षमता का ये अर्थ ये होता है कि तुरंत कोई व्यवसाय वह अपनी जो चालू करंट असेट्स हैं उनको बेचकर अपनी जो चालू दायित्व है उनको कितना चुकाने की क्षमता रखता है। तो जो करंट असेट्स होती हैं यदि उनको कैश में बदल दिया जाए और उसके बदले जो हमारे करंट लाइबिलिटीज़ हैं, चालू दायित्व, उनको चुकाने के बाद कितनी स्थिति बचता है। तो हम यहाँ अनु लिमिटेड की बात करेंगे। अनु लिमिटेड में चालू संपत्तियों का चालू संपत्तियाँ छियालीस पॉइंट सड़सठ परसेंट है, क्योंकि इसकी स्थायी संपत्तियाँ तिरपन पॉइंट तैंतीस है, तो जो नीचे बच गया हुआ है अल्पकालीन शोधन क्षमता हो गई वो।
छियालीस पॉइंट सड़सठ परसेंट। और बल्कि मनु लिमिटेड में ये तैंतालीस पॉइंट सड़सठ परसेंट है। तो कार्यशील पूंजी की दृष्टि से अनु लिमिटेड है, वह ज़्यादा सुदृढ़ है मनु लिमिटेड के बजाय। और इसके अलावा इसका चालू दायित्व है वो बाईस पॉइंट बाईस परसेंट है। चालू दायित्व बाईस पॉइंट बाईस परसेंट है और इसकी अल्पकालीन शोधन क्षमता भी अच्छी है। इसके अलावा अन्नू लिमिटेड ने कार्यशील पूंजी की स्थिति को सुधारने के लिए बैंक से अधिक कर्ज भी लिया हुआ है। यानी दोनों में से अन्नू लिमिटेड की स्थिति अच्छी है। और फिर दीर्घकालीन शोधन क्षमता, दीर्घकालीन शोधन क्षमता क्या होती है कि लंबे समय में जाकर यदि किसी व्यवसाय को अपनी आ, सारी देनदारियाँ चुकानी पड़े, यानी जो पूंजी ले रखी है उसको भी चुकाना पड़े, उसके बाद व्यवसाय की स्थिति में क्या बचता है। तो इसके लिए अनु लिमिटेड के पास जो अंशदारी है, शेयर होल्डर का फंड है, वो कुल दायित्वों की तुलना में बासठ परसेंट है, जबकि मनु लिमिटेड में ये सैंतालीस पॉइंट छियालीस परसेंट है। यानी इस प्रकार जो अनु लिमिटेड है उसकी स्थिति मनु लिमिटेड की तुलना में अच्छी है। और हम जैसे बात करें, कुछ बातें और भी हम इन विवरणों से निकाल सकते हैं, जैसे इक्विटी शेयर कैपिटल है वो तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट है, बल्कि अनु लिमिटेड की और मनु लिमिटेड की छब्बीस पॉइंट सड़सठ परसेंट है। यानी जो इक्विटी शेयर कैपिटल होती है वो स्वामियों की पूंजी होती है, तो स्वामित्व का इसमें ज़्यादा परसेंट है, बल्कि इसका स्वामित्व कमज़ोर है। इसमें स्वामियों की पूंजी चाहे छब्बीस पॉइंट सड़सठ परसेंट है और बाकी पूंजी की जो व्यवस्था की गई है वो उधार की पूंजी से की गई है, चाहे प्रीफरेंस वो रिजर्व प्लस सरप्लस से ली गई हो या फिर डिबेंचर से व्यवस्था की गई हो। इसी प्रकार जो इसका मनु लिमिटेड का रिजर्व सरप्लस ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट है और मनु लिमिटेड का आठ परसेंट है। इसका मतलब इसका जो लाभ है, व्यवसाय में लाभ को आठ प्रतिशत ही रोका गया है, बल्कि अनु लिमिटेड में ग्यारह प्रतिशत लाभ को रोका गया है। और इस तरह से हम बात कर सकते हैं सम इनके वित्तीय विवरण के निर्वचन के बारे में, और आगे के अध्याय में हम निर्वचन के बारे में और अच्छे से जान सकेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.